नमस्कार दोस्तों, स्वागत इस नई वीडियो में बात करने वाले हैं JNU यूनिवर्सिटी में जो है नई भर्ती आ चुकी है, उसका जो है शॉर्ट notification जारी हो चुका है नॉन टीचिंग पोस्ट पे। इसमें कंप्यूटर ऑपरेटर, एमटीएस, एलडीसी जैसे जो है कई प्रकार की वैकेंसी है। तो इस वीडियो में हम जानेंगे इस वैकेंसी की जो है संपूर्ण जानकारी के बारे में, कब से इसका आवेदन होगा, कितने तरह के पोस्ट है, सैलरी क्या रहेगी, सबसे हम यहाँ पे बात करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स ये जो है इसका ऑफिशियल notification है जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। और यहाँ पे आपको जो है Jawaharlal Nehru University जो कि नई दिल्ली में अवस्थित है, इसमें जो है नॉन टीचिंग पोस्ट पे वैकेंसी जो है यहाँ पे निकाली गई है। नॉन टीचिंग का पोस्ट का मतलब होता है फ्रेंड्स कोई पढ़ाने वाला पोस्ट नहीं होता है, आपको जो है क्या करना होता है वहां पे काम करना होता है। इसमें जो है कई तरह के पोस्ट हैं, वेरियस पोस्ट हैं, जिसमें अलग अलग जो है यहाँ पे इन्होंने ग्रुप डिवाइड किया हुआ है, पे लेवल डिवाइड किया हुआ है, नंबर ऑफ पोस्ट कितना है, और विकलांग के लिए भी यहाँ पे अलग से जो है सीटों को इन्होंने दिखाया हुआ है, कैटेगरी वाइज सीटों को भी इन्होंने यहाँ पे जो है दिखाया हुआ है। तो एक एक करके हम यहाँ पे देख लेते हैं और उसके बाद हम बताएंगे कि आपको जो है कब से फॉर्म फिलअप स्टार्ट हो रहे हैं। जो सबसे पहला पोस्ट है फ्रेंड्स देख सकते हैं डिप्टी रजिस्ट्रार की पोस्ट है, इसमें दो पोस्ट है। ये ग्रुप ए टाइप की वैकेंसी है, इसमें जो है क्वालिफिकेशन थोड़ा जो है हाई रहता है, साथ ही साथ इसमें एक्सपीरियंस भी मांगा जाता है। उसके बाद से असिस्टेंट रजिस्ट्रार की वैकेंसी है, इसमें भी ग्रुप ए टाइप की वैकेंसी, लेवल टेन आपको सैलरी यहाँ पे देखने को मिलेगी, तीन वैकेंसी है। इसके बाद से पब्लिक रिलेशन ऑफिसर की पोस्ट है, सेक्शन ऑफिसर के पोस्ट है, सीनियर असिस्टेंट की पोस्ट है। ये सब जो है ग्रुप ए और बी टाइप की वैकेंसी है, जिसमें आठ, किसी में आठ, किसी में एक पोस्ट यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे। इसके वजह से असिस्टेंट की वैकेंसी है, लेवल यहाँ पे फोर आपको सैलरी मिलेगा, ग्रुप सी टाइप की वैकेंसी है ये, और इसमें जो तीन वैकेंसी है। इसकी वजह से जूनियर असिस्टेंट की वैकेंसी, देखिए जूनियर असिस्टेंट में जो है आपका क्वालिफिकेशन जो है ग्रेजुएशन बोला जाता है, साथ ही साथ आपको जो है टाइपिंग भी आनी चाहिए। ये भी ग्रुप सी टाइप की वैकेंसी है, इसमें लेवल टू सैलरी मिलेगा, एक सौ छह पदों पे वैकेंसी टोटल यहाँ पे जो है निकाली गई है। यहाँ पे कैटेगरी वाइज आप जो यहाँ पे देख सकते हैं कितने जो है किसके लिए रिजर्व किया गया है। इसके बाद से एमटीएस की वैकेंसी, ये भी जो है ग्रुप सी टाइप की वैकेंसी है, लेवल वन की यहाँ पे आपको जो है पे स्केल देखने को मिलेगी, 79 पोस्ट है, इसमें केवल और केवल दसवीं पास कैंडिडेट्स फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। देखिए ये जो वैकेंसी है ना, अभी इसका फुल notification नहीं आया है, तो मैं आपको एक्सपेक्टेड बता रहा हूं कि क्वालिफिकेशन इसका क्या हो सकता है। जैसे कि मैंने यहाँ पे बताया आपको जूनियर असिस्टेंट का, तो हो सकता है कि लेवल टू की जो यहाँ पे सैलरी आपको दी जा रही है तो इसमें इंटर बोला जाए, आपको इंटर अगर आपने क्वालिफाई किया हुआ है, साथ साथ आपको कंप्यूटर सर्टिफिकेट है तो आप फॉर्म को अप्लाई करेंगे, टाइपिंग मतलब आपको आनी चाहिए। तो हो सकता है कि जूनियर असिस्टेंट जो है दसवीं सॉरी बारहवीं पास पे आए, या हो सके कि इसमें जो है डिग्री बोला जाए, तो दोनों में से कोई भी हो सकता है, ठीक है ना। जैसे ही इसका फुल notification आएगा ना, उसके बाद ही फ्रेंड्स आपको जो है पता चल पाएगा कि इसका जो है जो है क्वालिफिकेशन क्या है। तो फिलहाल हम शॉर्ट notification के बारे में ही यहाँ पे आपको डिस्कस करके बताने वाले हैं। इसके बाद से यहाँ पे देखिए नौ नंबर की वैकेंसी जो है प्राइवेट सेक्रेटरी की वैकेंसी है, इसमें आपको एक पोस्ट है। उसके बाद से पर्सनल असिस्टेंट के हैं छह पोस्ट हैं। स्टेनोग्राफर के यहाँ पे देख सकते हैं बाईस पद है, इसमें जो है इंटर बोला जाता है, इंटर अगर आप पास हैं और हिंदी या इंग्लिश आपको स्टेनोग्राफी आती है तो आप इस वैकेंसी के लिए फॉर्म को अप्लाई करेंगे। लेवल फोर आपको सैलरी मिलेगा। और देखिए ये जो भी वैकेंसी है फ्रेंड्स, सबका सब जो जॉब लोकेशन होने वाला है वो आपको दिल्ली में होने वाला है, क्योंकि ये वैकेंसी कहां से निकल के आ रही है, तो Jawaharlal Nehru University जो कि दिल्ली में अवस्थित है, वहां की वैकेंसी निकल के आ रही है।
Non-Teaching पोस्ट पे। इसके वजह से रिसर्च ऑफिसर की वैकेंसी है दो पोस्ट है, एडिटर ऑफ पब्लिकेशन का दो पोस्ट है, क्यूरेटर का यहाँ पे एक पोस्ट है, असिस्टेंट लाइब्रेरियन के यहाँ पे एक पोस्ट है, प्रोफेशनल असिस्टेंट के एक पोस्ट है, सेमी प्रोफेशनल असिस्टेंट के आठ पोस्ट है। इसके वजह से कुक की वैकेंसी है खाना बनाने के लिए, इसमें दसवीं पास बोला जाता है, जिसमें उन्नीस पोस्ट यहाँ पे आपको रहने वाले हैं। तो ये भी दसवीं पास पे होता है। इसको वजह से मेस हेल्पर की वैकेंसी है फोर्टी नाइन पोस्ट है, ये भी दसवीं पास पे रहेगा। असिस्टेंट इंजीनियर सिविल की वैकेंसी है जिसमें एक पोस्ट है, जूनियर इंजीनियर इलेक्ट्रिकल के एक पोस्ट है। उसके बाद के वर्क असिस्टेंट जैसे पोस्ट जैसे कि वायरमैन, वायरमैन, टेलीफोन, कारपेंटर और मेसन, इन सब पोस्ट के लिए देखिए यहाँ पे जो है नंबर ऑफ पोस्ट दिखाया गया है और लेवल थ्री सैलरी मिलेगी। ग्रुप सी टाइप की वैकेंसी है। टोटल यहाँ पे जो है सोलह पदों वैकेंसी निकाली गई है। अब इस वैकेंसी में देखिए दसवीं के साथ साथ आपने आईटीआई किया हुआ है तो आप जो है इस वैकेंसी के लिए फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इसके वजह से इंजीनियरिंग अटेंडेंट के पोस्ट हैं जिसमें आपको खलासी सिविल के नौ और खलासी इलेक्ट्रिकल के तेरह पोस्ट देखने को मिलेंगे। इसके वजह से जो है लिफ्ट ऑपरेटर की वैकेंसी है, सीनियर सिस्टम एनालिसिस की वैकेंसी है, सिस्टम एनालिसिस की वैकेंसी है, सीनियर टेक्निकल असिस्टेंट की वैकेंसी है, जिसमें एक दो एक दो करके जो यहाँ पे पोस्ट आपको देखने को मिलेंगे। इसके बाद आपको कंप्यूटर ऑपरेटर की वैकेंसी जिसमें एक पोस्ट है, टेक्निकल असिस्टेंट के जो है एक पोस्ट है, जूनियर टेक्नीशियन के जो है एक पोस्ट है। उसके बाद जूनियर ऑपरेटर के जो है यहाँ पे दो पोस्ट देखने को मिलेंगे, स्टेटिकल असिस्टेंट के यहाँ पे जो है दो पोस्ट देखने को मिलेंगे। इसी तरह से आप यहाँ पे देख सकते हैं लेबोरेटरी असिस्टेंट है, स्टाफ नर्स के यहाँ पे जो है एक पोस्ट है, स्पोर्ट्स असिस्टेंट के यहाँ पे एक पोस्ट है। जो टोटल वैकेंसी है यहाँ पे जो चालीस तरह की वैकेंसी निकाली गई, टोटल वैकेंसी यहाँ पे जो है तीन सौ अट्ठासी है। जो मेजर वैकेंसी है जिसमें सबसे ज्यादा पोस्ट है वो है सात नंबर की वैकेंसी जूनियर असिस्टेंट के लिए, जिसमें या तो बारहवीं या तो डिग्री बोला जाएगा। इसके बाद से आठवीं नंबर की वैकेंसी है जिसमें एमटीएस पोस्ट है, इसमें भी सेवेंटी नाइन पोस्ट है। इसके बाद से आपका यहाँ पे स्टेनोग्राफर की वैकेंसी है जो कि ग्यारह नंबर पर देख सकते हैं बाईस पोस्ट है। इसके बाद से यहाँ पे मेस हेल्पर के फोर्टी नाइन और कुक के जो है उन्नीस पोस्ट वैकेंसी निकाली गई है। उसके बाद से वर्क असिस्टेंट के सोलह पोस्ट है। इसके वजह से इंजीनियरिंग अटेंडेंट के जो है बाईस पोस्ट है। तो ये मेजर वैकेंसी जिसमें सबसे ज्यादा मात्रा में वैकेंसी जो है निकाली गई है। तो ये आपको समझ में आएगा कितनी वैकेंसी है और ओवरऑल मैंने जो है क्वालिफिकेशन में बता दिया है। अब जैसे ही इसका फुल notification आएगा आपको इसी चैनल के माध्यम से जो है आपको बता दिया जाएगा। यहाँ पे देखिए बोला गया है कि इसका जो फॉर्म फिलअप है वो कहाँ से होगा, देखिए recruitment dot N T A dot N I C dot in की वेबसाइट से जो इसका फॉर्म फिलअप जो है स्टार्ट होंगे। जैसे इसका फुल notification आएगा, यहाँ पे बोला गया कि फर्दर इंफॉर्मेशन आपको जैसे कि eligibility, age, reservation, mode of selection, scheme of examination, detail advertisement जो है आपको एनटीए की जो वेबसाइट है वहां पे मिल जाएगा। ऑल्सो जो है J N U dot A C dot in की कैरियर वाले पोर्टल पे भी आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहीं से आपको जो फॉर्म को अप्लाई करना है, जो एनटीए का वेबसाइट है वहां से फॉर्म को आपको अप्लाई करना है और केवल ऑनलाइन मोड में ही फॉर्म को अप्लाई करे जाएंगे। और यहाँ पे देखिए इसका जो लास्ट डेट है वो है देख सकते हैं दस मार्च दो हज़ार तेईस, जो कि दस मार्च इसका लास्ट डेट है, लेकिन ऑनलाइन का डेट अभी नहीं जारी हुआ है। मे बी हो सकता है कि जो इस वीकेंड को जो फ्राइडे आएगा, जिस दिन रो, रोजगार समाचार जारी होता है उस दिन से शायद जो इसका फॉर्म फिलअप स्टार्ट हो जाए, क्योंकि यहाँ पे देख सकते हैं इंप्लॉयमेंट रोजगार समाचार जो है सैंतालीस बटा एक सौ आठ यानी सैंतालीस बटा एक सौ साठ यहाँ पे रोजगार समाचार जो यहाँ पे दिया हुआ है, जो कि इस फ्राइडे को जो रोजगार समाचार आएगा उसमें आपको जो ये notification 100% देखने को मिलेंगे और उस दिन से फॉर्म फिलअप जो है स्टार्ट हो जाएंगे। जैसे फॉर्म फिलअप स्टार्ट होगा मैं आप लोगों को एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा कैसे आपको फॉर्म को अप्लाई करना है, स्टेप बाय स्टेप मैं आपको फॉर्म फिल करके बता दूंगा। फिलहाल जो लास्ट डेट है वो है 10 मार्च 2023। तो उम्मीद करता हूं आपको जानकारी समझ में आ गया होगा फ्रेंड्स। अगर आपके मन में कोई भी डाउट्स है, कमेंट है, कमेंट बॉक्स में पूछेगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, हमें दीजिए इजाजत और देखते रहिए DS helping forever. Thank you for watching. जय हिंद।